नमस्कार प्यारे साथियों, मैं anjeesh maurya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel expert online classes में। प्यारे साथियों, आज हम लोग देखिए UPPCL TG2 का जो 7 नवंबर को सेकंड शिफ्ट में आज पेपर हुआ है उसी का हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं। क्वेश्चन क्या आया था उसी को हम लोग देखने वाले हैं, पेपर का लेवल क्या था उस सभी को हम लोग देखेंगे। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अच्छे से देखिए। और देखिए पेपर लास्ट में मैं बताता हूँ आपको, देखिए टेक्निकल्स कितने क्वेश्चन आए थे, नॉन टेक्स कैसा आया था पेपर, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। तो देखिए पेपर जो है मतलब कि काफ़ी अच्छा था पेपर मॉर्निंग के कंपेयर में। तो मॉर्निंग का तो लोग बता रहे थे कि पेपर जो है काफ़ी मतलब लेंदी टाइप में था। तो इसमें इस वाले शिफ्ट में देखते हैं, देखिए क्या पेपर आया था, तो आप लोग खुद आइडिया लगा लेंगे। देखिए तो क्वेश्चन देखिए क्या पूछा था, एक करंट दे दिया था, वोल्टेज दिया था और इसके बाद रेजिस्टेंस जो है पूछा था। इससे जो है तीन क्वेश्चन आए थे। और इसके बाद ड्राई सेल जो है, देखिए ड्राई सेल का वोल्टेज पूछा था, कितना ड्राई सेल का वोल्टेज कितना होता है, तो 1.5 वोल्ट होता है। देखिए सेल से जो है देखिए काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हर शिफ्ट में डेली जो है सेल से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। कौन सा इलेक्ट्राइड इलेक्ट्रोलाइट यूज होता है, किसका वोल्टेज कितना होता है, कौन सा पॉजिटिव वोल्टेज होता है, कौन सा निगेटिव वोल्टेज होता है, ये सब क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए बहुत अच्छे से। सेल का पूरा मैं एक 20 मिनट का वीडियो बनाया हूँ, उसमें जितने सेल हैं, जिस किसका वोल्टेज कितना होता है, उस सभी को बहुत अच्छे से बताया हूँ, तो आप लोग उस वीडियो को देख लीजिए ज़रूर एक बार। इसके बाद देखिए इसमें जो ड्राई सेल होता है, ड्राई सेल में जो पॉजिटिव प्लेट, प्लेट होता है वो कार्बन का होता है, ठीक है, कार्बन का होता है। निगेटिव प्लेट होता है जिंक का होता है। और इलेक्ट्रोलाइट जो होता है अमोनियम क्लोराइड, जिंक क्लोराइड और प्लास्टर ऑफ पेरिस का पेस्ट बना के यूज करते हैं। और इसका जो वोल्टेज होता है कितना होता है, तो 1.4 से लेकर 1.5 वोल्ट तक होता है। और यूज कहाँ करते हैं, तो टार्च में, टेलीफोन में, कैमरा में, इन सब जगहों पे यूज करते हैं। इसको ध्यान आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसको। इसके बाद लेड एसिड सेल में जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो किसका यूज होता है, तो ये क्वेश्चन पूछा था। देखिए तो लेड एसिड सेल में जो देखिए इलेक्ट्रोलाइट होता है वो किसका यूज होता है, तो इलेक्ट्रोलाइट जो है हम लोग यूज करते हैं किसका, एच टू एस ओ फोर का यूज करते हैं। और यहाँ से देखिए क्वेश्चन पूछा था कि इलेक्ट्रोलाइट जो है किसका यूज करते हैं, और लेड एसिड के बारे में जान लीजिए थोड़ा सा। तो लेड एसिड के बारे में देखिए इसमें जो पॉजिटिव प्लेट होता है वो लेड परऑक्साइड का होता है, नेगेटिव प्लेट किसका होता है, लेड का होता है। ये चीज़ें और आपसे क्या पूछ सकता है लेड एसिड से, देखिए आगे क्या पूछ सकता है, तो लेड एसिड से, तो लेड एसिड में जो बैटरी को फुल चार्ज होता है उस समय कैसा कलर होता है, फुल चार्ज के कंडीशन जो है वो पॉजिटिव प्लेट जो होता है चॉकलेटी ब्राउन हो जाता है, नेगेटिव प्लेट स्लेटी ग्रे हो जाता है। और पॉजिटिव डिस्चार्ज की कंडीशन जो होता है वो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों सफ़ेद कलर हो जाते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें ध्यान रखिए। सेंटर टाइप में डायोड पूछा था, देखिए सेंटर टाइप में डायोड पूछा था कितना होता है, देखिए हाफ वेव में एक होता है, सेंटर टाइप में दो होता है, और ब्रिज में जो है कितने होते हैं, चार होते हैं। इसके बाद बैटरी से भी फिर एक क्वेश्चन पूछा था, कैगा में देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा था, कि जो कैगा पावर प्लांट है, वो न्यूक्लियर पावर प्लांट है, उसमें रिएक्टर जो है कौन सा यूज करते हैं, तो कैगा जो तमिलनाडु में है, ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है, वहाँ पर रिएक्टर कौन सा होता है, तो वहाँ पर रिएक्टर कौन सा है, पी डब्ल्यू आर है, मतलब पावर जो है पावर ब्रीडर रिएक्टर होता है। तो प्रेशराइज्ड जो है प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर वहाँ पर यूज किया जाता है कैगा में। इसके बाद देखिए एक क्वेश्चन पूछा था कि फुल वेव रेक्टिफायर में जो फ्रिक्वेंसी होती है कितना होता है, उसमें कितना होगा आउटपुट फ्रिक्वेंसी, तो इनपुट फ्रिक्वेंसी दिया था पचास हर्ट्ज दिया था, तो आउटपुट फ्रिक्वेंसी क्या होता है, सप्लाई फ्रिक्वेंसी का दोगुना होता है, तो हंड्रेड हर्ट्ज हो जाता था। इसके बाद देखिए इंडक्टर से क्वेश्चन पूछा था एक, इंडक्टर से मतलब इंडक्टिव जो फिल्टर होता है उससे क्वेश्चन पूछा था, तो एसी को वो जो है वो ब्लॉक करता है, डीसी को पास करता है। इसके बाद रबर का डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ पूछा था, देखिए रबर का डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो है, इसके बाद रबर का ये हो गया, जैसे आपका वेल्कनाइज्ड रबर का हो गया, उसके बाद एयर का हो गया, एबोनाइट, माइका, इन सब चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिए। जैसे देखिए रबर का कितना होता है, तो रबर का जो है तीस से पैंतीस किलो वोल्ट जो है पर एम एम होता है, और जो माइका होता है उसका बीस से लेकर साठ किलो वोल्ट पर एम एम होता है। और लेदराइट पेपर का भी काफ़ी पूछा जाता है, तो लेदराइट पेपर कितना होता है, बारह से सत्रह जो है किलो वोल्ट पर एम एम होता है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखिए। इसके बाद देखिए एक पोर्सलिन का भी होता है, तो पोर्सलिन का भी आप लोग याद रखिएगा। तो पोर्सलिन का जो होता है आठ से बारह जो है किलो वोल्ट पर एम एम होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखिए आप लोग, छोटी छोटी चीज़ें। इसके बाद देखिए स्क्रीन केबल पूछा था आपसे, तो स्क्रीन केबल का भी मैं एक वीडियो अपलोड कर दे रहा हूँ केबल का, लगभग बारह तेरह मिनट का, उसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो स्क्रीन केबल से क्वेश्चन पूछा था, तो स्क्रीन केबल देखिए पूछा था, तो आप जानिए देखिए general cable, belted cable, screen cable होता है। जनरल केबल ग्यारह किलो वोल्ट तक, बेल्टेड केबल ग्यारह से बाईस तक, और जो स्क्रीन केबल होता है वो कितना होता है, तो स्क्रीन केबल बाईस लेके छाछठ वोल्ट तक होता है। और इसके बाद आपसे क्या पूछा था केबल से, तो केबल से देखिए यहाँ से आपसे केबल से एक और पूछा था जो सुपर टेंशन केबल होता है, शायद सुपर टेंशन केबल से, तो सुपर टेंशन केबल का रेटिंग कितना होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे। तो सुपर टेंशन केबल कितना होता है देखिए, तो देखिए जन एक मतलब कि कौन सा केबल होता है, लो टेंशन केबल होता है, हाई टेंशन केबल होता है, सुपर टेंशन केबल होता है। तो सुपर टेंशन केबल जो होता है वो यूज होता है कितने से, ग्यारह से लेकर तैंतीस किलो वोल्ट तक होता है। लो टेंशन एक किलो वोल्ट तक, हाई टेंशन केबल जो होता है एक से ग्यारह किलो वोल्ट तक यूज करते हैं। इसके बाद सुपर टेंशन जो होता है ग्यारह से तैंतीस तक, और एक्स्ट्रा हाई टेंशन जो होता है तैंतीस से छाछठ तक यूज करते हैं। इसके बाद जो है एक्स्ट्रा हाई सुपर टेंशन जो होता है एक सौ बत्तीस से एबव करते हैं। इसके बाद जो है देखिए इसमें एक क्वेश्चन आया था कि सुपर टेंशन हो गया, इसके बाद केबल में लेंथ बढ़ाने से कैपेसिटेंस क्या होता है। देखिए केबल में लेंथ बढ़ाने से कैपेसिटेंस जो है वो बढ़ता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से आपको केबल में लेंथ बढ़ाने से जो है कैपेसिटेंस बढ़ता है, और ट्रांसमिशन लाइन जो होती है उसमें ट्रांसमिशन लाइन में लेंथ बढ़ाने से आर, एल और सी तीनों बढ़ते हैं।
सिंक्रोनस स्पीड निकालने के लिए एक क्वेश्चन आया था वहाँ से। रिलैक्टेंस मोटर जो होता है, देखिए रिलैक्टेंस मोटर से एक क्वेश्चन आया था कि उसमें रिलैक्टेंस टार्क जो है मैक्सिमम कितने में मिलता है, तो 45 डिग्री मिलता है, आप लोग जानते ही हैं। इसके बाद टार्क टू वेट रेशियो से एक क्वेश्चन कुछ आया था, अब पता नहीं क्या क्वेश्चन था। रीजनरेटिव ब्रेकिंग से आया था, तो वो क्या होता है कि जब मोटर जो है, ट्रेन जो है या मोटर है, वो हाई मतलब कि ढलान पर नीचे उतरने लगती है तो एनर्जी क्या होती है, लेने के बजाय वो डिलीवर करने लगती है, तो उस समय जो है रीजनरेटिव ब्रेकिंग यूज करते हैं। इसके बाद देखिए बेडिंग जो है किसका बनाया जाता है, तो बेडिंग जो है किसका बनाया जाता है, तो हेसिन या जूट मटेरियल का बनाया जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा था, देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा था क्लास ए मटेरियल कौन कौन से होते हैं, तो class A material, class B material जो है class Y A E B F H C होता है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो वाई होता है क्लास का, वाई ए ई बी जो होता है बी होता है, एच होता है, एफ होता है, सी होता है। तो ये सब चीज़ें आप लोग ध्यान रखिए। तो इसमें आपसे ए जो पूछा था, तो एक में कौन कौन सा था, जैसे पेपर हो गया, कपड़ा हो गया, इस है ये सब। तो आपसे देखिए ये क्वेश्चन आप पूछ सकता है किसका टेम्परेचर कितना होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो वाई का जो होता है नब्बे होता है, ए का जो होता है कितना एक सौ पाँच होता है। इसके बाद आपका वाई ए ई होता है, ई का कितना होता है एक सौ बीस होता है। वाई ए ई बी होता है, बी का एक सौ एक सौ तीस होता है। इसके बाद एफ होता है एक सौ पचपन, एच का एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी से एबव जो होता है सी का होता है। ज्वाइंट से देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि मार्टिस ज्वाइंट क्या होता है, टेलरेस ज्वाइंट क्या होता है, तो ज्वाइंट का आप लोग एक बार देख लीजिएगा। पीएमएमसी से क्वेश्चन आया था उसमें, तो पीएमसी जो है एवरेज वैल्यू को मेजर करता है, एसी डीसी दोनों पे वर्क करता है। सबसे ज़्यादा यूज होने वाला मोटर पूछा था, तो इंडक्शन मोटर होता है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर होता है। स्प्लिट फेज मोटर को और किस नाम से जानते हैं, देखिए तो स्प्लिट फेज मोटर को हम लोग किसे रेजिस्टेंस फेज जो है रेजिस्टेंस मोटर्स के नाम से भी जानते हैं। बेस स्पीड से अधिक लिए कौन सा मोटर यूज करते हैं, तो इसके फील्ड कंट्रोल जो होता है, फील्ड को कंट्रोल करके हम लोग फील्ड को कंट्रोल करते हैं। तो फील्ड कंट्रोल करने से फ्लक्स कम हो जाता है, तो अगर फ्लक्स कम होता है तो स्पीड जो है बढ़ जाती है, तो मतलब बेस स्पीड से एबव स्पीड के लिए यूज करते हैं। इसके बाद जो है देखिए आया था एक क्वेश्चन आया था इलेक्ट्रॉनिक से, कॉमन अमीटर में वोल्टेज गेन जो होता है वो कैसा होता है, तो वोल्टेज गेन मैक्सिमम होता है। देखिए कॉमन बेस में जो वोल्टेज गेन होता है वो मतलब कि मॉडरेट होता है, बीस से लेके लगभग सौ तक होता है। कॉमन अमीटर में जो वोल्टेज होता है, वोल्टेज ड्रॉप होता है कितना होता है, तो कॉमन अमीटर में जो वोल्टेज गेन होता है, सॉरी ड्रॉप नहीं, वोल्टेज गेन होता है वो बीस से लेके मतलब कि सौ से लेके पाँच सौ तक होता है। और कॉमन कलेक्टर में जो वोल्टेज गेन होता है वो एक से कम होता है। और करंट गेन पूछेगा तो करंट गेन सबसे कम किसमें होता है, कॉमन बेस में, उसके बाद कॉमन अमीटर में, और सबसे हाईएस्ट जो होता है वो कॉमन कलेक्टर में होता है। ज्योति तीव्रता की यूनिट पूछा था, देखिए ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की दो यूनिट होती है, एफ अपान ओमेगा होता है, ठीक है, एफ अपान ओमेगा होता है, तो एफ अपान ओमेगा का ल्यूमेन पर स्टेरेडियन होता है या तो फिर कैंडला होता है। इसके बाद देखिए ल्यूमिनस इंटेंसिटी हो गया, ज्योति फ्लक्स। इसके बाद इल्यूमिनेशन का आपसे पूछ सकता है, तो इल्यूमिनेशन की तीन यूनिट होती है, तीनों की याद रखिए। इसका यूनिट क्या होता है, एफ बाई ए फार्मूला होता है इल्यूमिनेशन का, तो ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर होता है, कैंडल मीटर होता है या फिर लक्स होता है।
रेफ्रिजरेटर, देखिए रेफ्रिजरेटर में कौन सा मोटर यूज करते हैं, तो रेफ्रिजरेटर में जो है हम लोग परमानेंट कैपेसिटर मोटर यूज करते हैं। और रेफ्रिजरेटर से देखिए आपको शेडेड पोल मोटर से मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा था, तो शेडेड पोल मोटर जो होता है एफिशिएंसी पाँच से पैंतीस परसेंट तक होती है, सेल्फ स्टार्ट मोटर होता है। यूज कहाँ करते हैं, स्मॉल फैन में, जैसे हो गया आपका ड्रायर हो गया। यूनिवर्सल मोटर से क्वेश्चन पूछा था, तो सीविंग मशीन में, मिक्सर ग्राइंडर में यूज करते हैं। रेजिस्टेंस से आपके देखिए अभी पूछा है, इसके बाद फिर रेजिस्टेंस से पूछा था, तो रेजिस्टेंस जो होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप में, फ्लोर पॉलिशर में, एसी फैन में, डीसी डायक में, इन सब जगहों पे यूज करते हैं, ब्लोअर में। और इसके बाद कैपेसिटर जो पर कैपेसिटर स्टार्ट मोटर होता है, देखिए इसमें कैपेसिटर स्टार्ट मोटर जो होता है रेफ्रिजरेटर में कैपेसिटर स्टार्ट मोटर यूज करते हैं। तो कैपेसिटर स्टार्ट मोटर कहाँ कहाँ यूज करते हैं, तो रेफ्रिजरेटर में यूज करते हैं, पंप में, कन्वेयर में, मशीन टूल्स में, इन सब जगहों पर यूज करते हैं। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिए आप लोग। केवल मेरा पर्पज़ ये नहीं है कि आप लोग को क्वेश्चन बता दे बस। तो देखिए एक क्वेश्चन आया था, थोड़ा सा उसके बारे में भी जान लीजिए, हो सकता है अगला क्वेश्चन आपसे पूछ ले। और आप चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल पर विजिट जरूर कीजिएगा, देखिएगा कितने अच्छे से पूरा Short Notes जो है UPPCL TG2 crash course नाम से पूरा मतलब प्लेलिस्ट बनाया हूँ, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। चालीस चालीस के जो है दो ओम के रेजिस्टेंस थे, चालीस चालीस ओम के दो रेजिस्टेंस थे, पैरेलल में थे, तो ये बीस हो गया। ठीक है, बीस हो गया। इसके बाद बोला था दस दस ओम के सीरीज में लगे हैं, तो दस दस इसको सीरीज में कर देंगे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, तो ये बीस हो गया। इसके बाद दोनों को इक्विवेलेंट निकालना था, तो देखिए बीस, ये चालीस चालीस का बीस हो गया, बीस बीस चालीस ओम जो है इसका आ जाता। वोल्टेज रेगुलेशन सबसे खराब किसका है, तो अभी मॉर्निंग में मैंने क्वेश्चन कराया था, पच्चीस टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो कराया था, लगभग उसमें से सात क्वेश्चन जो है आपके देखिए सेम टू सेम एकदम फंसे हैं वहाँ से। ठीक है, तो वोल्टेज रेगुलेशन किसका सबसे खराब होता है, तो जो सीरीज जनरेटर होता है, सीरीज जनरेटर का वोल्टेज रेगुलेशन सबसे खराब होता है। शंट और लेवल का जो है सबसे अच्छा होता है। जो ओवर कंपाउंड होता है उसका भी खराब होता है। ठीक है, और इसके बाद देखिए एक क्वेश्चन आया था कि आईईसीटी का फुल फॉर्म पूछा था, तो information electronics and communication technology जो है होता है। सेल चेंज किसको करता है, देखिए क्वेश्चन पूछा था, सेल जो है केमिकल एनर्जी को ELECTRICAL ENERGY में कन्वर्ट करता है। इसके बाद मटेरियल से पूछा था, देखिए कौन सा मटेरियल प्रतिकर्षित करता है, तो इसमें जो है देखिए जो डायामैग्नेटिक मटेरियल होता है इसकी जो म्यू आर की वैल्यू होती है एक से कम होती है, एक से कम होती है, तो ये क्या करता है, रिपल करता है। इसके बाद फेरो पैरामैग्नेटिक होता है तो थोड़ा बहुत अट्रैक्ट करता है, और जो पैरामैग्नेटिक जो होता है थोड़ा बहुत अट्रैक्ट करता है। उसके बाद फेरोमैग्नेटिक जो होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्ट करता है। ठीक है, तो इसमें प्रतिकर्षित पूछा था तो डायामैग्नेटिक मटेरियल। अर्थिंग एक क्वेश्चन आया था अर्थिंग से, देखिए तो अर्थिंग किसको नहीं करनी चाहिए पूछा था क्वेश्चन, तो अर्थिंग किसे नहीं करना चाहिए, तो उसमें जो है चार दिए था ऑप्शन, तो उसमें एक पानी शायद करके दिया था, तो उसमें नहीं करना चाहिए। कि जीरो डिग्री केल्विन पर, जीरो डिग्री केल्विन पर जो सेमीकंडक्टर होता है वो कैसे बिहेव करता है, तो कैसे बिहेव करता है इंसुलेटर की तरह। देखिए जीरो डिग्री केल्विन या फिर दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है सेमीकंडक्टर मटेरियल जो होते हैं इंसुलेटर की तरह बिहेव करते हैं।
सुपर कंडक्टर से क्वेश्चन पूछा था, देखिए एक क्वेश्चन केवीएल और केसीएल से एक न्यूमेरिकल आया था, और इसके बाद केवीएल जो है किस पर आधारित है और केसीएल किस पर आधारित है, ये क्वेश्चन पूछा था दोनों। तो केवीएल किस पर डिपेंड करता है, तो केवीएल जो है देखिए केवीएल जो होता है एनर्जी कंजर्वेशन पर, और केसीएल जो होता है चार्ज कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। आइसोलेशन ट्रांसफार्मर के लिए टर्न रेशियो पूछा था, तो एक संबंध है एक होता है। इसके बाद लैब बाइंडिंग से क्वेश्चन आया था, देखिए लैब बाइंडिंग से मॉर्निंग वाले आप टॉप ट्वेंटी वाला अगर कोई क्वेश्चन देख के आप गए होंगे तो वहां से लगभग आठ से दस क्वेश्चन आपको लगभग देखिए फंस रहा है क्वेश्चन। इसके बाद देखिए क्या पूछा था, लैब बाइंडिंग पूछा था। तो लैब बाइंडिंग आप लोग जानते हैं लो वोल्टेज हाई करंट के लिए यूज करते हैं। पैरेलल पाथ जो होता है नंबर ऑफ पोल के बराबर होता है, ब्रश की संख्या पी होती है, और इक्विलाइजर रिंग का यूज किया जाता है, डमी कॉइल का यूज नहीं किया जाता है। वेल्डिंग जनरेटर में हम लोग इसका लैब बाइंडिंग का यूज करते हैं। अब हो सकता है आपसे वेब बाइंडिंग पूछ ले, तो वेब बाइंडिंग क्या होता है, देखिए हाई वोल्टेज लो करने के लिए यूज करते हैं, ब्रश की संख्या दो होती है, और इक्विलाइजर रिंग जो है यूज नहीं करते हैं वेब बाइंडिंग में, डमी कॉइल जो है वेब बाइंडिंग में यूज करते हैं। ये सब चीज़ें ध्यान रखिए आप लोग। वेल्डिंग से एक क्वेश्चन आया था, शायद उसमें वोल्टेज कितना होता है यह पूछा था। तो देखिए जो जो आर्क वेल्डिंग होता है तो नॉर्मली मान के चलिए आपका साठ से अस्सी वोल्ट तक होता है। अब इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा था आपसे, देखिए स्किन इफेक्ट जो है क्वेश्चन पूछा था, देखिए स्किन इफेक्ट जो है किस पर डिपेंड नहीं करता है, तो उसमें दिया था देखिए फ्रिक्वेंसी दिया था, उसके बाद कंडक्टर साइज दिया था, डायामीटर दिया था, तो इन सभी पर डिपेंड करता है। वोल्टेज जो है वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करता है। तो स्किन इफेक्ट देखिए डिपेंडेंसी क्या होती है, फ्रिक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, डाया के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, कंडक्टर के बीच के जो डिस्टेंस होती है उसके बीच के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। रिलेटिव जो परमिएबिलिटी होती है, परमिएबिलिटी होती है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। सॉलिड कंडक्टर में स्किन इफेक्ट ज़्यादा होता है, हॉलो कंडक्टर में जो इस वो है स्टैंडर्ड कंडक्टर होता है उसमें कम होता है। ए सी एस आर कंडक्टर का फुल फॉर्म पूछा था, देखिए ए सी एस आर कंडक्टर का फुल फॉर्म है तो आल जो है आल कंडक्टर स्टील रेनफोर्स होता है, एल्युमिनियम कंडक्टर जो है ए सी एस आर का एल्युमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स होता है, ए सी एस आर था, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। तो एल्युमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से जो है इतना क्वेश्चन जो है टेक्निकल से आए थे आपसे। देखिए हो सकता है आप फेरांटे इफेक्ट को पूछ ले, कोरोना इफेक्ट पूछ ले हो सकता है। तो कोरोना इफेक्ट का डिपेंडेंसी किस पर किस पर होती है, तो वोल्टेज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, स्पेस बिटवीन कंडक्टर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और सॉलिड कंडक्टर में कोरोना इफेक्ट कम होता है, स्टैंडर्ड कंडक्टर में कोरोना इफेक्ट ज़्यादा होता है। स्मूथ कंडक्टर है तो उसमें कोरोना कम होता है, लेकिन अगर रफ सरफेस है तो उस पर कोरोना ज़्यादा होता है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखिए आप लोग। इसके बाद देखिए कंप्यूटर से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आए थे, तो कंप्यूटर से बता रहे थे कि जैसे अगर कोई प्रैक्टिकली जो है प्रैक्टिकली नॉलेज वाली चीज़ें ज़्यादा पूछा था, उसके बाद पावर पॉइंट से क्वेश्चन पूछा था, एक्सेल से भी पूछा था, वर्ड से पूछा था, इंटरनेट से, इन सभी से क्वेश्चन पूछा था। जीके की बात करते हैं, देखिए जीके में डांस से क्वेश्चन पूछा था, और रिसेंट में जो अपॉइंटमेंट हुए हैं उससे क्वेश्चन पूछा था, पॉलिटी से क्वेश्चन पूछा था, तो ये सभी से क्वेश्चन पूछा था। इसके बाद जो है देखिए इंग्लिश से जो है एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, पैराग्राफ और इसके बाद प्रीपोजिशन जो है ये सभी मतलब क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसके बाद देखिए रीजनिंग से क्वेश्चन कहाँ से कहाँ से आ रहे हैं, तो रीजनिंग से नंबर सीरीज से क्वेश्चन आ रहा है, अल्फाबेट से आ रहा है और इसके बाद सीटिंग जो साइन चेंज करके मतलब किसको कौन से साइन को चेंज कर दें तो क्या होगा, इससे क्वेश्चन पूछा था। इसके बाद कथन निष्कर्ष से ये सभी क्वेश्चन पूछा रहा है। तो ओवरऑल जो पेपर आज इवनिंग शिफ्ट वाला था ये मतलब पेपर काफ़ी अच्छा था। अगर कंप्यूटर में आप सही से कर लिए होंगे तो पेपर जो है मतलब मॉडरेट लेवल का था, टफ नहीं था, तो आप कह सकते हैं आप टेक्निकल देख ही लिए होंगे। और मॉर्निंग शिफ्ट वाला जो लोग बता रहे थे, मॉर्निंग शिफ्ट वाला तो मुझे लगता है कि पेपर जिस हिसाब से बताएं, क्योंकि जो बता रहे थे वो पढ़ने में काफ़ी अच्छे हैं। और जैसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, कभी-कभी डिस्कशन करते हैं तो मैं उनसे क्वेश्चन जो पूछता हूँ ना एनालिसिस करके बताते हैं तो काफ़ी अच्छा बताते हैं। तो बता रहे थे कि पेपर जो है लेंदी टाइप का था, तो रहा होगा उस लेंदी टाइप का। तो ठीक है दोस्तों, एक बार फिर मैं कहूँगा आप लोग से, आप लोग प्लेलिस्ट में ज़रूर विजिट कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you, thank you so much for watching my video.